Hello friends, welcome to my channel. आज देखिए हमने hairband बनाया है बच्चियों के लिए। तो देखने में देखिए ये बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। तो इसमें देखिए हमने डोर बनाया है। मेरे चैनल पे पहली बार हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो चलिए hairband बनाना शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखें। तो सबसे पहले देखिए हम चैन बनाना स्टार्ट कर रहे हैं। तो हमने देखिए एक चैन बनाया है, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, ये पंद्रह। तो इसमें देखिए हमने पंद्रह चैन बनाया है। अब इसके बाद देखिए हम धागे को थोड़ा सा खींचेंगे इस तरीके से और crochet में धागा लेंगे। और देखिए ये जो चैन है, हर चैन के अंदर से देखिए हम धागे को इसे निकाल के crochet में ले रहे हैं। हर चैन के अंदर से देखिए हम धागे को निकाल रहे हैं और crochet में ले रहे हैं। हर चैन के अंदर से देखिए धागे को हमें इस तरीके से crochet में लेना है। आप वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। तो देखिए हम हर चैन के अंदर से धागे को निकाल के crochet में ले रहे हैं और जो धागा है crochet में देखिए उंगली से हमने इसको दबाया है। हर चैन के अंदर से देखिए हम धागे को निकाल के crochet में ले रहे हैं। ये लास्ट का देखिए यहाँ से हम इसको निकाल ले रहे हैं। अब इसके बाद देखिए हमने ये धागा सब निकाल के crochet में ले लिया है। अब इसको देखिए हम बंद करेंगे इस तरीके से। देखिए हम दो धागा अंदर रख के इसको हम बंद कर रहे हैं। देखिए हमने दो धागा अंदर रख लिया है। अब इसको हम बंद कर देंगे। बंद करते हुए देखिए हम दो धागा अंदर रख के इसे बंद करते हुए इसी तरीके से लाइन हम आगे बनाते हुए जाएंगे।
बीच में हमें दो ही धागा रखना है। देखिए इस तरीके से इसको हम बंद करते हुए जा रहे हैं। दो धागा बीच में रख के इसे बंद करते हुए हमें ये लाइन पूरा आगे बना लेना है। ये लास्ट में देखिए हमारा तीन फंदा बचा है, इसे एक साथ हम बंद कर देंगे। तो देखिए ये बन गया है। अब इसके आगे फिर हम देखिए चैन बनाएंगे। तो एक हमने चैन बनाया, दो, तीन, एक चैन और हम बना लेंगे चार चैन। तो देखिए हमने यहाँ पे चार चैन बनाया है। अब फिर हम धागे को खींचेंगे जैसे हमने नीचे वाला खींचा था, देखिए इस तरीके से। और फिर देखिए अब आगे जो चैन है, देखिए हमने एक बार ये धागा निकाला है, ये देखिए दो बार हमने धागा निकाला है, ये तीन बार, तीन बार हमें धागा निकालने के बाद देखिए ये जो हमने फर्स्ट वाली लाइन बनाया है, देखिए यहाँ से जहाँ हमने बंद किया था यहाँ से देखिए हम ऊपर की साइड से हम धागे को देखिए निकाल रहे हैं। तो हमने देखिए जो बंद किया है उसके फंदे के अंदर से देखिए हम धागे को निकाल रहे हैं। एक एक बार हमें धागा निकालना है, जैसे हमने चैन में से निकाला था बिल्कुल उसी तरीके से देखिए हम इसमें से भी धागा एक एक करके निकाल रहे हैं हर फंदे के अंदर से। लास्ट में देखिए हमें तीन धागा छोड़ देना है। तो देखिए हमने तीन छोड़ दिया है, यहाँ से एक दो तीन, तीन धागा हमने छोड़ दिया है। अब इसके आगे इसको हम बंद करेंगे। तो फिर देखिए हम दो दो धागा अंदर की साइड लेते हुए इसको बंद करते हुए देखिए हम जा रहे हैं। बीच में हमें दो ही धागा रखना है, काउंट करके आप बनाएं। देखिए हम दो धागा रख रहे हैं, ज़्यादा नहीं लेना है ना तो ये लाइन हमारा कम बेसी हो जाएगा।
यहाँ पे देखिए हम दो दो धागा इसको बंद करते हुए जा रहे हैं। ये लास्ट में देखिए हमारा दो या तीन धागा बचेगा तो इसे हम साथ में बंद कर लेंगे। तो देखिए एक साइड से हमारा घट रहा है और एक साइड से बढ़ रहा है। अब फिर आगे देखिए हम चार चैन बनाएंगे। तो हमने चार चैन बना लिया है। अब जैसे हमने फर्स्ट वाला देखिए बनाया था बिल्कुल उसी तरीके से देखिए हम धागे को खींच लेंगे। अब देखिए यहाँ पे ये जो चैन है इसके अंदर से देखिए हम धागे को एक बार हमने निकाला है, दो बार, देखिए हम तीन बार ये धागा निकाल लिए हैं। अब इसके बाद ये जो हमने बंद किया है देखिए, अब इसके ऊपर से देखिए जो बना है फंदा इसके अंदर से हम निकाल रहे हैं। तो एक ही एक ही धागा में निकालना है। देखिए हर फंदे के अंदर से हम धागे को निकाल रहे हैं। जैसे हमने चैन से निकाला था बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ पर भी हमें धागा निकाल के crochet में ले लेना है। तो इसी तरीके से हम इसमें पूरा निकाल के इसे बंद कर देंगे। तो देखिए हमने इसको ये बंद कर दिया है। अब घटाते हुए देखिए हम इसको बना लेना है। आगे हम तीन फंदा बढ़ाएंगे, पीछे से तीन फंदा घटाएंगे। तो देखिए यहाँ पे आगे हमने चार चैन बना रहे हैं। तो इसी तरीके से इसको हम ये लाइन पूरा आगे बना लेंगे। तो देखिए हमने इसको बना लिया, इसमें हमने टोटल सत्रह लाइन बनाए हैं। अब इसके आगे हम बताएंगे। तो देखिए यहाँ से जो हमने फंदा बंद किया है ये ऊपर की साइड से देखिए इसके अंदर से हम धागे को निकाल के स्लीप चैन करते हुए जाएंगे इस तरीके से। देखिए आप ध्यान से देखें, हर फंदे के अंदर से देखिए हम धागे को निकाल के स्लीप चैन बना रहे हैं। ये लाइन आगे तक हम इसी तरीके से बना लेंगे।
हर फंदे के अंदर से देखिए हम स्लिप चैन बना रहे हैं। लास्ट का देखिए इसको भी हम बंद कर देंगे। अब इसके आगे देखिए हम चैन बनाएंगे। तो एक चैन बना, दो, तीन, चार, पाँच। तो पांच चैन बनाने के बाद देखिए ये जो दूसरा लाइन है यहाँ पे इसके फंदे में देखिए ऊपर की साइड जो हमने बंद किया है इसी में हम सिंगल Crochet से बंद कर रहे हैं। फिर आगे हम पांच चैन बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पे अब ये तीसरी लाइन में हम बंद कर रहे हैं। ये ऊपर का साइड जो हमने बंद किया है यहाँ से देखिए इसी के अंदर से हम सिंगल Crochet से इसको बंद कर रहे हैं। तो इसी तरीके से ये लाइन हमें पूरा बना लेना है। तो आगे हम बना लेंगे। तो देखिए यहाँ से हमने इसमें चार चैन बना के यहाँ पे ला के जोड़ के फिर स्लीप चैन बनाया है यहाँ से। और आगे देखिए फिर हमने पांच पांच चैन करके इसको ये बना लिया है दोनों साइड का। तो इसी तरीके से इसको हमने पूरा ये बना लिया है। ये देखिए हमारा बन गया है। अब इसके आगे हम ये डोर लगाएंगे। तो देखिए यहाँ से हम स्टार्ट कर रहे हैं। पहले हम धागे को जोड़ लेंगे। तो देखिए हमने इसको बंद कर लिया। अब इसके आगे देखिए हम चैन बना रहे हैं। तो एक दो चैन बनाने के बाद फिर हम डबल Crochet बनाएंगे। देखिए इसी फंदे के अंदर से हम धागे को निकाल रहे हैं। देखिए डबल Crochet यहाँ पे बना लेना है। फिर आगे दो चैन बनाएंगे। फिर हम देखिए इसी फंदे के अंदर से यहाँ से डबल Crochet बनाएंगे। और फिर आगे देखिए हम दो चैन बनाएंगे और फिर इसी के अंदर, इस फंदे के अंदर से देखिए हम डबल Crochet बना रहे हैं। दो दो चैन करके एक साइड में डबल Crochet बना लेना है। सिंपल सी डोर है, बनाना आसान है। तो इसी तरीके से हम इसमें और बना लेंगे आगे तक।
तो देखिए इसको हमने बना लिया है। ये डोर की लंबाई आप अपने अनुसार रखें, जितना बड़ा आप बनाना चाहें। अब देखिए हम चैन बना रहे हैं तो एक, दो, तीन, चार, चार चैन बनाने के बाद हम फिर इस फंदे के अंदर से देखिए धागे को निकाल रहे हैं। तो एक बार हमने धागा निकाला, दो, तीन, ये चार, चार बार धागा हमने Crochet में ले लिया है। अब इसके बाद हम इसको बंद कर देंगे। फिर आगे देखिए हम तीन चैन बनाएंगे और फिर देखिए इसी वाले फंदे में से फिर हम चार राउंड धागा इसे Crochet में निकालेंगे। और इसको बंद कर देंगे। देखिए आगे फिर हम यहाँ पे चार चैन बना के ये नीचे का साइड बंद कर देंगे। यहाँ पे देखिए इसको हम बंद कर देंगे। और धागे को हमें कट कर देना है। ये देखिए हमारा डोर बन के तैयार हो गया है। ये नीचे का है। तो देखिए हमने ये डोर दोनों साइड का बना लिया है। अब इसके आगे देखिए हम इसमें मोती लगाएंगे यहाँ पे। तो देखिए सुई से हम लगा रहे हैं। एक किनारे के साइड से पहले देखिए हम धागे को यहाँ से सुई को निकाल लेंगे इसके अंदर से। और धागे में देखिए हमने नोट लगा लिया है ताकि हमारा ये धागा निकले ना। यहाँ से देखिए मोती लगा रहे हैं। ये जो हमने सिंगल Crochet देखिए बनाया है इसी के अंदर से देखिए हम यहाँ से सुई को निकाल ले रहे हैं। ये देखिए हमारा मोती लग गया है। और फिर इसके आगे देखिए हम दूसरा मोती लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए जो सिंगल Crochet है इसी के अंदर से हम धागे को यहाँ सुई को निकाल रहे हैं। तो देखिए दो मोती हमने लगा लिया है। इसी तरीके से हम आगे इसमें लगा लेंगे, ज़्यादा टाइट नहीं लगाना है। तो देखिए हमने ये दोनों साइड का मोती लगा लिया है। तो देखने में देखिए काफ़ी खूबसूरत ये हमारा hairband बना है। तो video पसंद आए तो video को Like करें, Share करें, कमेंट में बताएं हमारा hairband आपको कैसा लगा। मिलती हूँ अगले video में एक नई design के साथ। Thank you.